हेलो दोस्तों, टारगेट विद लक्ष्य की इस नई वीडियो में आप सभी का स्वागत है। तो p block के तत्व के इस लेक्चर में आज आप सभी लोग पढ़ेंगे ओजोन के बारे में। जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं, इस समय आप ऑक्सीजन परिवार के तत्वों के बारे में पढ़ रहे हैं। तो ओजोन जो है वो ऑक्सीजन का एक यौगिक होता है, तो आज आप इसी के बारे में पढ़ेंगे। तो पहले इसके बारे में कुछ आप बेसिक पॉइंट समझ लीजिए, जैसे कि आप याद रखिएगा यह जो है सूक्ष्म मात्रा है, फिर आप बता सकते हैं कि कम मात्रा में जो है वायुमंडल में उपस्थित होती है। और ये भी याद रखिएगा कि अगर वायु में जो है अधिक मात्रा में वहाँ पर ओजोन उपस्थित है तो इसका मतलब वहाँ पर जो वायु होगी वो विषैली होगी। ये आप लोग याद रखिएगा, विषैली यानी कि जहरीली हो जाएगी अगर वायु में ओजोन की मात्रा अधिक हो जाएगी। इसके अलावा आप लोग मुख्य पॉइंट याद रखिएगा, जो वायुमंडल है, आप लोग यहाँ पर याद रखेंगे इसमें कि जो वायुमंडल होता है, इस वायुमंडल के ऊपरी भाग में याद रखिएगा, वायुमंडल के जो है ऊपरी भाग में ओजोन पाई जाती है, यानी कि ओजोन की परत होती है। ये आप लोग याद रखेंगे कि वायुमंडल के जो है ऊपरी भाग में अधिक मात्रा में ओजोन जो है उपस्थित होती है, ये आप लोग याद रखेंगे। यहाँ पर जो है पराबैंगनी जो किरणें होती हैं इनको जो है पृथ्वी पर आने से रोकती है, यानी कि जो ओजोन गैस की परत होती है ये जो है पराबैंगनी किरणों को पृथ्वी पर आने से रोकती है। ये इसकी सबसे महत्वपूर्ण बात है, ये आप लोग याद रखिएगा कि ओजोन परत जो है ये पराबैंगनी किरणों को पृथ्वी पर आने से जो है रोकती है। इसके अलावा आप लोग याद रखिएगा कि जो पराबैंगनी किरणें होती हैं ये पृथ्वी पर जितने भी जीव, इसके अलावा जो पेड़ पौधे होते हैं उन सभी के लिए हानिकारक होती है। यानी कि जो किरणें यानी कि जो तरंगे होती हैं पराबैंगनी तरंगे, ये जो है पृथ्वी पर उपस्थित जीवों, इसके अलावा पेड़ पौधों के लिए जो है बहुत ही हानिकारक होती हैं। लेकिन इन किरणों को जो है ये ओजोन परत जो है पृथ्वी पर आने से रोकती है। तो ये जो है एक महत्वपूर्ण परत है, इसलिए आप लोग इसके बारे में याद रखिएगा। लेकिन वैज्ञानिकों ने जो है अनुसंधान द्वारा बताया है कि प्रदूषण और वायुमंडल के ऊपरी भाग में जो है उपस्थित ओजोन परत जो है उसमें एक सुराख हो गया है, यानी कि उसमें जो है छेद हो गया है, और यह जो है पृथ्वी पर रहने वाले जीवों और पेड़ पौधों के लिए जो है खतरा बन गया है। तो ये आप लोग यहाँ पर ओजोन के बारे में याद रखिएगा। इसके अलावा ओजोन के बनाने की विधियाँ, यानी कि ओजोन बनाने के लिए कौन-कौन सी विधियाँ हैं, पहले उनके बारे में समझ लीजिए आप। तो बनाने की विधियाँ, तो ओजोन बनाने की जो है दो प्रयोगशाला विधियाँ हैं। एक है सीमेन ओजोनाइजर, याद रखिएगा प्रयोगशाला विधि है सीमेन ओजोनाइजर, और इसके अलावा दूसरी प्रयोगशाला विधि है इसकी ब्रॉडी ओजोनाइजर, ब्रॉडी ओजोनाइजर। और इसके अलावा तीसरी इसकी औद्योगिक विधि है, याद रखिएगा यहाँ पर ये दो जो है प्रयोगशाला विधि है। इसके अलावा औद्योगिक विधि है इसमें सीमेन और हाल्स्के, सीमेन और हाल्स्के ओजोनाइजर, ओजोनाइजर। तो ये यहाँ पर जो है तीन विधियां हैं यहाँ पर ओजोन बनाने की। यहाँ पर सीमेन ओजोनाइजर और ब्रॉडी ओजोनाइजर, ये दोनों जो है प्रयोगशाला विधि है।
और इसके अलावा जो सीमेन और हॉल्स के ओजोनाइजर है ये यहाँ पर एक औद्योगिक विधि है। इसके अलावा आप लोग याद रखिएगा यहाँ पर ओजोन बनाने के लिए जिस उपकरण का प्रयोग करते हैं उसे बोला जाता है ओजोनाइजर। याद रखिएगा ओजोन बनाने के लिए जिस उपकरण का हम लोग प्रयोग करते हैं उसे बोलते हैं ओजोनाइजर। तो ये जो है ओजोन बनाने का उपकरण होता है। तो वही यहाँ पर ध्यान दीजिए, इसमें लिखा गया है कि प्रयोगशाला में ओजोन को बनाने के लिए जो है ऑक्सीजन गैस में नीरव विद्युत विसर्जन, यहाँ पर ध्यान दीजिए एक शब्द यूज हुआ है नीरव विद्युत विसर्जन, इसे हम लोग इंग्लिश में बोलते हैं साइलेंट इलेक्ट्रिक डिस्चार्ज। याद रखिएगा साइलेंट इलेक्ट्रिक डिस्चार्ज। तो वही यहाँ पर बताया गया कि ऑक्सीजन गैस में जो है नीरव विद्युत विसर्जन किया जाता है, इससे ओजोन बनती है। इसके लिए जिस उपकरण का प्रयोग किया जाता है उसे ओजोनाइजर कहते हैं। इसके लिए ध्यान दीजिए अगर आप समीकरण का प्रयोग करेंगे, यानी कि अगर समीकरण लिखते हैं तो इसमें ध्यान दीजिए यहाँ पर जो ऑक्सीजन गैस होती है इसका सूत्र क्या होता है O2। यहाँ पर जब इसमें जो है नीरव विद्युत विसर्जन किया जाता है, यानी कि आप यहाँ पर लिख सकते हैं इसमें नीरव विद्युत विसर्जन, नीरव विद्युत विसर्जन जब किया जाता है तो यहाँ पर जो ये ऑक्सीजन है ये ओजोन बन जाती है इस प्रकार से। तो यहाँ पर ध्यान दीजिए अगर इसे हम लोग संतुलित करेंगे तो यहाँ पर तीन, यहाँ पर दो, इसे संतुलित करने के लिए इसमें तीन से गुणा करेंगे और इसमें यहाँ पर दो से गुणा कर देंगे इस प्रकार से। तो यहाँ पर ध्यान दीजिए इसका मतलब यहाँ पर ऑक्सीजन के कितने अणु हैं तीन, और ओजोन के कितने अणु प्राप्त हुए हैं दो। इसके लिए ध्यान दीजिए अगर आप इसे समझना चाहते हैं तो जैसे कि मान लीजिए ध्यान दीजिए यहाँ पर ऑक्सीजन का एक अणु ये हो गया सहसंयोजक बंध द्वारा जुड़ा है, इसी प्रकार ये यहाँ पर दूसरा हो गया और ये तीसरा हो गया। इस प्रकार ये ऑक्सीजन के तीनों अणु हैं। तो यहाँ पर जब नीरव विद्युत विसर्जन होता है तो यहाँ पर जो इसका ये सहसंयोजक बंध है ये टूट जाता है। जब यहाँ से ये बंध टूट जाता है तो ये ऑक्सीजन जो है इसके साथ साझा कर लेता है और ये वाला ऑक्सीजन जो है इसके साथ साझा कर लेता है। तो यहाँ पर इस प्रकार ध्यान दीजिए ये तीनों वो मिलके क्या बन जाते हैं ओ थ्री। इसी प्रकार यहाँ पर इधर ये तीनों मिलके क्या बन जाएंगे ओ थ्री। तो ध्यान दीजिए ये ओ थ्री और ये यहाँ पर ओ थ्री। तो इस प्रकार ध्यान दीजिए पहले ये ऑक्सीजन का एक अणु था, ये दूसरा था और ये तीसरा था, तो तीन ऑक्सीजन के अणु थे। बाद में जब नीरव विद्युत विसर्जन किया जाता है इसमें तो यहाँ पर ओजोन के दो अणु प्राप्त होते हैं। तो वही यहाँ पर आपको बताया गया था कि ऑक्सीजन गैस में जो है नीरव विद्युत विसर्जन किया जाता है, इससे ओजोन बनती है, ये आपको यहाँ पर बताया गया है। और अभी आपको बताया गया कि प्रयोगशाला में हम लोग दो विधियों का प्रयोग करते हैं, एक सीमेन का ओजोनाइजर, इसके अलावा दूसरा यहाँ पर प्रयोग करते हैं हम लोग ब्राडी का ओजोनाइजर। तो पहले यहाँ पर दोनों के आप फिगर देख लीजिए, सीमेन के ओजोनाइजर के लिए और इसके अलावा ब्राडी के ओजोनाइजर के लिए। जब दोनों फिगर आपको समझ में आ जाएंगे तो यहाँ पर प्रयोगशाला विधि भी आपको आसानी से समझ में आ जाएगी। तो अब ध्यान दीजिए जी पहले सीमेन ओजोनाइजर, तो इसके लिए ध्यान दीजिए इसमें किस प्रकार से, यहाँ पर ध्यान दीजिए इस प्रकार से इसमें जो है दो नलियाँ होती हैं, आप बोल सकते हैं इसमें दो जो है संकेंद्री नलियाँ होती हैं, यानी कि दो नलियों का केंद्र जो है इसमें एक ही होता है। तो ध्यान दीजिए किस प्रकार से होती हैं, इस प्रकार से यहाँ पर दो नलियाँ होंगी। ध्यान दीजिए यहाँ पर ये दोनों नलियों का जो केंद्र होगा वो एक ही होगा। इस प्रकार से यहाँ पर ध्यान देना है आपको। तो ये दो नलियाँ हो गई, इनका केंद्र बिंदु यहाँ से मान लेते हैं हम लोग, यानी कि यहाँ से जो है ऑक्सीजन इसमें प्रवाहित की जाएगी और इसमें जो है इसके बाहरी और जो है यहाँ पर टिन की पतली परत होती है या फिर प्लेट बोल सकते हैं। इस प्रकार से जो है टिन की प्लेट यहाँ पर होती है। इस प्रकार से ध्यान दीजिए यहाँ पर पूरी नली में टिन की जो है यहाँ पर प्लेट लगी होगी। इस प्रकार से आप इसे बनाएंगे। यहाँ पर ये चित्र आप अच्छे से देख लीजिए जिससे कि आपको बनाने में कोई समस्या ना हो। तो यहाँ पर ध्यान दीजिए, यहाँ पर याद रखिएगा इसमें जो है यहाँ पर ये जो बनी है और इसके अलावा जो ये बनी हुई है बाहर से, ये यहाँ पर जो है टिन की प्लेट होती है। ये आप लोग याद रखेंगे, यहाँ पर ये जो है टिन की प्लेट लगी होती है। इसके अलावा इसमें यहाँ पर जो होता है प्रेरण कुंडली, इस प्रकार से ध्यान दीजिए यहाँ पर प्लस और इसके अलावा यहाँ पर इस प्रकार से हम लोग मान लेते हैं माइनस। यहाँ पर आप लिख सकते हैं इसमें प्रेरण कुंडली को। इसके अलावा ध्यान दीजिए यहाँ पर ये जो सिरा होता है यहाँ से शुष्क ऑक्सीजन जो है इसमें प्रवाहित की जाती है। यहाँ पर आप लिखेंगे इसमें शुष्क ऑक्सीजन, और यहाँ से जो ऑक्सीजन निकलती है वो ओजोनीकृत ऑक्सीजन प्राप्त होती है, यानी कि आप यहाँ पर लिख सकते हैं इसमें ओजोनीकृत ऑक्सीजन, ओजोनीकृत ऑक्सीजन इस प्रकार से। तो इस उपकरण को हम लोग बोलते हैं सीमेन ओजोनाइजर, यानी कि इसी उपकरण की सहायता से जो है ओजोन गैस बनाई जाती है। पहले आप इस उपकरण को देख लीजिए, इसके अलावा इस उपकरण की सहायता से आपको इसमें किस प्रकार से विधि लिखनी है ये आप ध्यानपूर्वक समझ लीजिए। अगर आप नोट करना चाहते हैं तो नोट भी कर सकते हैं। ध्यान दीजिए, इसमें सबसे पहले आपको बताया गया कि दो संकेंद्री नलियां होती हैं, जैसे कि ध्यान दीजिए इन दोनों का केंद्र यहाँ पर है, इसलिए इसे बोलेंगे संकेंद्री नलियाँ। ये दोनों नलियाँ जो है एक सिरे पर बंद होती हैं। इसके अलावा ध्यान दीजिए भीतरी नलियों के जो भीतरी भाग हैं इस पर और जो बाहरी नलियां हैं उसके जो बाहरी सिरे हैं इन पर जो है टीन की प्लेट या फिर आप बोल सकते हैं पन्नी चढ़ी होती है। ये पन्नी जो चढ़ी होती है ये इलेक्ट्रोड का कार्य करती है। याद रखिएगा यहाँ पर जो पन्नी चढ़ी होती है ये इलेक्ट्रोड का कार्य करती है। इनको जो है तार द्वारा हम लोग एक प्रेरण कुंडली से जोड़ देते हैं, जैसे कि यहाँ पर ध्यान दीजिए इस तार के द्वारा जो है इसे प्रेरण कुंडली से जोड़ दिया जाएगा। उसके बाद जो है यहाँ पर दोनों संकेंद्रीय नलियों के बीच जो एक खाली स्थान होता है इसमें हम लोग कम ताप पर जो है शुष्क ऑक्सीजन गैस प्रवाहित करेंगे और इसके अलावा जो है इसमें नीरो विद्युत विसर्जन प्रवाहित किया जाता है, जिससे ऑक्सीजन जो है वो ओजोन में परिवर्तित हो जाती है, यानी कि ओजोन में बदल जाती है। और प्राप्त गैसीय मिश्रण को हम लोग ओजोनीकृत ऑक्सीजन कहते हैं, क्योंकि इसमें ऑक्सीजन भी मिली होती है, इसलिए यहाँ पर जो मिश्रण प्राप्त होता है गैस का उससे हम लोग बोलते हैं ओजोनीकृत ऑक्सीजन। इसमें जो है लगभग दस प्रतिशत ओजोन होती है, याद रखिएगा इसमें जो है लगभग दस प्रतिशत ओजोन होती है। और अगर उपकरण को हम लोग जो है जीरो डिग्री सेल्सियस पर ठंडा करके ओजोन बनाएं तो जो ओजोनीकृत ऑक्सीजन होती है उसमें लगभग जो है पंद्रह प्रतिशत तक ओजोन होती है। तो इस प्रकार से आपको यहाँ पर लिखना है। एक बार फिर से आप ध्यान दीजिए, आप इसमें बताएंगे कि यह उपकरण जो है दो संकेंद्रीय नलियों से बना होता है जो एक सिरे पर बंद होती हैं। भीतरी नली की भीतरी सतह पर और बाहरी नली की बाहरी सतह पर टिन की पन्नी या फिर प्लेट चढ़ी रहती है। ये टिन की पन्नी जो है इलेक्ट्रोड का कार्य करती है और इनको तार द्वारा जो है प्रेरण कुंडली से जोड़ देते हैं। दोनों संकेंद्रीय नलियों के बीच खाली स्थान में कम ताप पर जो है शुष्क ऑक्सीजन यानी कि O2 और इसके अलावा जो है नीरो विद्युत विसर्जन प्रवाहित किया जाता है। ऑक्सीजन जो है ओजोन में परिवर्तित हो जाती है और प्राप्त गैसीय मिश्रण को ओजोनीकृत ऑक्सीजन कहते हैं। इसमें जो है लगभग दस प्रतिशत तक जो है ओजोन उपस्थित होती है। और इसके अलावा आप बताएंगे कि यदि उपकरण को जीरो डिग्री सेल्सियस पर ठंडा करके ओजोन बनाई जाए तो ओजोनीकृत ऑक्सीजन जो है इसमें लगभग जो है पंद्रह प्रतिशत तक ओजोन जो है उपस्थित होती है। इस प्रकार से आपको इसके बारे में लिखना है। अब इसके बाद ध्यान दीजिए ब्रॉडी ओजोनाइजर, इससे ध्यान दीजिए किस प्रकार से आपको तैयार करना है। इसमें याद रखिएगा एक यू आकार की जो है नली होती है, जैसे कि अब ध्यान दीजिए इसमें आप पहले तो यू आकार की जो है एक नली बनाएंगे आप इसमें, इस प्रकार से जो है यू आकार की एक नली होगी इसमें, इस प्रकार से आपको यहाँ पर बनाना है। ये यहाँ पर जो है यू आकार की नली हो गई। अब ध्यान दीजिए यहाँ पर जो ये यू आकार की नली होती है इसका एक भाग पतला होता है और दूसरा भाग जो होता है वो अधिक चौड़ा होता है। याद रखिएगा एक भाग इसका पतला होगा और दूसरा भाग जो होगा वो अधिक चौड़ा होगा। इसके बाद ध्यान दीजिए इसमें जो है शुष्क ऑक्सीजन प्रवाहित करने के लिए इसका जो चौड़ा भाग होता है इसमें एक परख नली लगा देते हैं। इसमें जो है यहाँ पर हम लोग एक परख नली लगा देंगे, इस प्रकार से बनाएंगे। ध्यान दीजिए यहाँ पर ये एक परख नली लगानी है इसमें आपको, इस प्रकार से हो जाएगा।
इस उपकरण को आप इस प्रकार से तैयार करेंगे। इसके बाद जो ये उपकरण तैयार होगा इसको जो है हम लोग एक पात्र में, या फिर आप बोल सकते हैं इस पूरे के पूरे उपकरण को जो है एक H two S O four से भरे पात्र में रख देना है, यानी कि इस पूरे उपकरण को जो है H two S O four से भरे एक पात्र में आपको रखना है। इस प्रकार से यहाँ पर जो है ये H two S O four से भरा एक पात्र हो जाएगा। इस प्रकार से आपको तैयार करना है। इसमें यहाँ पर जो है H two S O four भरना है। इस प्रकार से आप यहाँ पर इसे बनाएंगे। पूरा आप देख लीजिए, जिससे कि आपको कोई समस्या ना हो। ये यहाँ पर जो विलयन भरा गया है ये H two S O four का विलयन होगा। इसी प्रकार से यहाँ पर ये इसमें भी भर दिया जाएगा, ये हो जाएगा यहाँ पर। तो यहाँ पर जो ये विलयन भरा गया है ये विलयन हो जाएगा H two S O four. यहाँ पर आप लिख सकते हैं तनु H two S O four, इस प्रकार से हो गया। अब इसके बाद ध्यान दीजिए, इसमें जो है यहाँ पर हम लोग कॉपर या फिर बोल सकते हैं प्लेटिनम का एक तार जो है परख नली में रखते हैं, यानी कि एक कॉपर या फिर प्लेटिनम का एक तार जो है वो परख नली में, और इसके अलावा एक जो है इस पात्र में रखा जाएगा, जैसे कि ये रखा गया है तो ये जो हो जाएगा इस पात्र में हो जाएगा। इसके अलावा एक जो है इसमें हो जाएगा, यहाँ पर इस प्रकार से इसमें रख दिया जाएगा। ये प्लेटिनम का भी हो सकता है या फिर कॉपर का भी हो सकता है। इस प्रकार से यहाँ पर ये हो जाएगा। तो यहाँ पर जो ये तार लगाए गए हैं ये इलेक्ट्रोड का कार्य करते हैं और इनको हम लोग प्रेरण कुंडली से जोड़ देंगे, यानी कि इनको जो है इन दोनों तारों को किससे जोड़ना है आपको, प्रेरण कुंडली से। इन दोनों तारों को हम लोग जोड़ेंगे प्रेरण कुंडली से। इस प्रकार से यहाँ पर आप लिखेंगे प्रेरण कुंडली से इनको जोड़ना है। ये यहाँ पर जो दो तार लगे हैं ये कॉपर के भी हो सकते हैं या फिर प्लेटिनम के हो सकते हैं। तो यहाँ पर आप लिखेंगे कॉपर के तार, इस प्रकार से हो जाएगा। यहाँ पर ध्यान दीजिए, इसमें आप यहाँ पर बताएंगे शुद्ध शुष्क ऑक्सीजन, शुद्ध शुष्क ऑक्सीजन यानी कि O2, और यहाँ पर जो ऑक्सीजन होगी वो ओजोन युक्त प्राप्त होगी, यानी कि यहाँ पर आप इसमें लिखेंगे ओजोन युक्त ऑक्सीजन यानी कि O2। तो यहाँ पर ये ओजोन युक्त ऑक्सीजन हो जाएगी। ये यहाँ पर जो है भीतरी नली हो जाएगी इसकी, यहाँ पर आप लिखेंगे इसमें भीतरी नली, और ये यहाँ पर जो है तनु H two S O four हो जाएगा। तो इस प्रकार से जो हम लोग ब्रॉडी ओजोनाइजर को तैयार करेंगे। अब इसके बारे में आपको किस प्रकार से लिखना है पहले ये आप ध्यानपूर्वक समझ लीजिए। आप चाहें तो इसे भी नोट कर सकते हैं। आप इसमें बताएंगे कि इसमें एक यू नली होती है, फिर आप बोल सकते हैं यू आकार की एक नली होती है जिसका एक भाग जो है पतला और दूसरा भाग जो है अधिक चौड़ा होता है। और शुष्क ऑक्सीजन यानी कि O2 प्रवाहित करने के लिए जो चौड़ा भाग होता है उसमें एक परख नली जो है लगा दी जाती है और पूरे उपकरण को जो है तनु H two S O four के एक पात्र में रख देते हैं, यानी कि तनु H two S O four से भरे एक पात्र में जो है इसे रख देते हैं। प्लेटिनम या फिर कॉपर का एक तार जो है पात्र में, इसके अलावा एक जो है परख नली में लटका देते हैं और परख नली में भी जो है यहाँ पर H two S O four हम लोग भर देते हैं। ये दोनों तार जो है इलेक्ट्रोड का कार्य करते हैं और इनको जो है हम लोग प्रेरण कुंडली से जोड़ देते हैं। और नलियों के बीच में यानी कि जो नलियों के बीच में खाली स्थान में जो है कम ताप पर हम लोग शुष्क ऑक्सीजन और इसके अलावा जो है नीरो विद्युत विसर्जन जो है प्रवाहित करते हैं, जिससे ऑक्सीजन जो है वो O3 यानी कि ओजोन में परिवर्तित हो जाती है। याद रखिएगा जो ऑक्सीजन होती है वो O3 यानी कि ओजोन में परिवर्तित हो जाती है और प्राप्त ओजोनीकृत जो ऑक्सीजन होती है इसमें लगभग जो है 10% तक ओजोन उपस्थित होती है। ये याद रखिएगा यहाँ पर जो प्राप्त ओजोनीकृत ऑक्सीजन है उसमें लगभग जो है 10% तक ओजोन उपस्थित होती है। इस प्रकार से आपको यहाँ पर लिखना है। तो इसमें आपको दो विधियां बताई गई, एक सीमेन ओजोनाइजर और दूसरा यहाँ पर ब्राडी ओजोनाइजर। अब किस प्रकार से आपको इसको लिखना है आप ध्यान दीजिए। तो वही यहाँ पे लिखा गया है कि प्रयोगशाला में ओजोन के निर्माण में विद्युत विसर्जन के लिए सीमेन या फिर ब्राडी का ओजोनाइजर प्रयुक्त किया जाता है। नलियों के बीच में निम्न ताप यानी कि कम ताप पर शुष्क और शुद्ध ऑक्सीजन धीरे धीरे प्रवाहित की जाती है। नीरो विद्युत विसर्जन के प्रभाव से ऑक्सीजन जो है ओजोन में परिवर्तित हो जाती है। ओजोनाइजर से निकलने वाली गैस ओजोनित ऑक्सीजन होती है, जिसमें ओजोन की सांद्रता 10% तक होती है। यानी कि दोनों विधियों यानी कि सीमेन और इसके अलावा ब्राडी, इन दोनों को सार्ट में आप इस प्रकार से लिख सकते हैं। तो बाकी इसकी औद्योगिक विधि, इसके अलावा भौतिक और रासायनिक गुण जो है वो मैं आप लोगों को नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा। तो अगर आप सभी को ये वीडियो पसंद आया हो तो इस वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। धन्यवाद।